दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग strategies for overcome barriers to effective communication के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी कि उन उन चीज़ों के बारे में जानेंगे जो कि communication को, एक अच्छा communication को करने में रुकावटें पैदा करती हैं। barriers का मतलब होता है दोस्तों, बैरियर का मतलब क्या होता है कि रुकावट पैदा करना है ना। तो बैरियर क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे communication के अलग अलग बैरियर होते हैं, लाइक लिंग्विस्टिक बैरियर होता है, लाइक आपकी भाषाएँ नहीं सेम हो सकती हैं, तब आपको communication का रुकावटें जो भी होती हैं सामने का सामना करना पड़ सकता है, या टेक्निकल बैरियर हो सकता है, ठीक है, साइकोलॉजिकल, इमोशनल, बहुत सारे अलग अलग बैरियर होते हैं। तो उनको हम लोगों ने अपने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस ही कर लिया था। आज के इस वीडियो में हमको ये भी पता होना चाहिए कि हमको उन सारे बैरियर से किस तरीके से ओवरकम करना है, लाइक उनको, उन सारे barriers को हम किस तरीके से ख़त्म या आ, कम कर सकते हैं, जिससे कि हमारा communication जो भी हो वो अच्छा और क्लियर हो सके, ठीक है। इसको हम लोग appropriate manner of communication के नाम से भी इस तरीके से बोल सकते हैं। तो क्वेश्चन बार बार आता है, इस वजह से मैंने यहाँ पर इसको बहुत ही शॉर्ट में बताने की कोशिश करी है। पहले आप barriers को बताओ, barriers को लिखने के बाद में आप ये भी बताओ कि उससे किस तरीके से ओवरकम कर सकते हैं। तो ये सबसे फर्स्ट नंबर पे आता है कि आप लिसन एक्टिवली, मतलब आपको सबसे पहली बात जो होती है लिसनिंग इज इक्वली इंपॉर्टेंट। जो लिसनिंग है, लिसनिंग स्किल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप सही से सुनोगे नहीं तब आप सही से रिप्लाई क्या करोगे, है ना। तो लिसनिंग एक बहुत मतलब <clears throat> एक अच्छी भी चीज़ है। अगर आप सामने का रिस्पॉन्स भी दे रहे हो, सामने को सुन भी रहे हो सामने वाले को, और उसको रिस्पॉन्स भी दे, दे रहे हो, रिफ्लेक्ट भी कर रहे हो, अपनी सर हिला रहे हो, अगर वो सही, अगर आप उससे एग्री हो तो आप उससे सर हिला दो, अगर आप नहीं एग्री हो तो आप उसको थोड़ा सा बीच में बोल भी सकते हो कि एक्चुअली ऐसा भी बात है, बट वो एकदम पोलाइट मैनर में होना चाहिए, है ना। तो लिसनिंग आपकी सबसे पहले बात आती है। उसके बाद में देन सेकेंड है कि use polite, use use positive instead of negative statements. अब मान लो कि अगर आप कोई भी बैरियर, किसी भी किसी भी तरीके की टेक्निक, जो भी आपका communication है, उसमें अगर आप उसको किसी भी तरीके से बिना रुकावट के अच्छे से फ्लो करना चाहते हो तो वहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, एक पॉजिटिव वे में आपको पॉजिटिव वर्ड्स के साथ में उसको डील करना पड़ेगा, उसको पॉजिटिव वर्ड्स के साथ इंटरटेन करना पड़ेगा। नहीं तो क्या होगा कि अगर आप निगेटिव करोगे तो सामने वाला क्या हो जाएगा, इरिटेट हो जाएगा, है ना। तो फिर नंबर थर्ड पे क्या है, क्या है, एम्पैथाइज योर ऑडियंस. आप अपनी ऑडियंस को भी क्या करो और एम्पैथाइज करो, पहले से एम्पैथाइज करके रखो कि मेरी ऑडियंस किस तरीके से हो सकती है और मेरी ऑडियंस हमसे क्या सुनना पसंद करेगी, है ना। फिर फोर्थ नंबर पे आता है कि यूज़ ऑफ अप्रोप्रिएट लैंग्वेज। उस लैंग्वेज का यूज़ करो जिसको सभी लोग समझे, अच्छे से समझे, और उन सारे वर्ड्स का यूज़ करो, बहुत बड़े बड़े वर्ड्स का यूज़ नहीं करना, एकदम सिंपल और शॉर्ट शब्दों का यूज़ करके आप क्या कर सकते हो, अपनी जो भी अपनी स्पीच को या फिर अपनी प्रेजेंटेशन को अच्छा बना सकते हो। तो ये भी एक अच्छा खासा आपका बैरियर हो गया, मतलब बैरियर्स इस तरीके से भी ओवरकम कर सकते हो। देन नंबर फिफ्थ पे क्या है कि selection of effective communication channel, like आप एक अच्छा communication का इफेक्टिव चैनल को देखो। जैसे कि अगर मान लो कि एक सेमिनार होता है, सेमिनार में क्या होता है कि सभी लोग एक छत के नीचे होते हैं और ऑफलाइन मोड में सेमिनार करते हैं। बट वेबिनार में क्या होता है कि सभी लोग ऑनलाइन आकर के मिलते हैं, है ना। तो वहाँ पर क्या है कि आप एक इफेक्टिव चैनल को देखो। अगर इन केस की कोई लोग गांव से बिलोंग करते हैं, उनके क्या होता है कि उनके यहाँ पर बहुत ही अच्छा नेटवर्क नहीं होता है, तो फिर उस उसके उस केस में ऑफलाइन मोड पे सेमिनार कंडक्ट करवाना वो ज़्यादा अच्छा चैनल रहेगा, है ना। तो उस उन उनके केस में वेबिनार को हम नहीं कंडक्ट करवा सकते, उनके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सेमिनार को ही कंडक्ट करवाना पड़ेगा, है। फिर यहाँ पर देखो नंबर सिक्स पे क्या है कि department of proper interpersonal relations, like आपकी जो भी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है वो भी आपको डेवलप, सॉरी डिपार्टमेंट नहीं है यहाँ पर, डेवलप है, development of proper interpersonal relations, like आपको भी एक दूसरे से इंटरेक्ट करने की कला आनी चाहिए, लोगों से किस तरीके से मिलना है, किस तरीके से बात करनी है, सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए, ठीक है। और फिर नंबर सेवन्थ में है कि चेक टेक्निकल इश्यूज, लाइक जैसे कि अभी आप सेमिनार के लिए तैयार हो गए, सारी चीज़ें आपने देख ली, अब अब वहाँ पर आप अपनी सारी जो भी टेक्निकल चीज़ें लाइक जो भी आपका माइक है, माइक काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, पहले से इन सारी चीज़ों का अच्छे से टेक्निकल इश्यूज जो भी हैं उन सारी चीज़ों को अच्छे से पहले से देख लेना चाहिए, क्योंकि अगर नहीं देखोगे तब फिर फिर वहाँ पर बैरियर क्रिएट होगा और लोग क्या करेंगे, आपस में बात करेंगे उस खाली समय में जब तक आपका वो टेक्निकल इशू सही होगा, ठीक है। तो उससे टाइम भी वेस्ट होगा और हो सकता है जो मूड बना हो, जिस तरीके से जिस मूड में काम करने के लिए लोग इकट्ठा हुए हैं वो उस तरीके से काम भी नहीं करेंगे, है ना। फिर ना ही वो सुनेंगे ना ही आप उनको अच्छा सुना पाओगे। फिर यहाँ पर नंबर एट पे क्या है कि keep the customer audience informed, या लाइक जो भी आपकी ऑडियंस है, जो भी आपके कस्टमर्स है, उनको बार बार बताते रहो, जिस भी पर, जो भी आपका पर्पज़ हो, लाइक अगर आपका कोई भी आप किसी भी चीज़ का किसी प्रोडक्ट का बार बार प्रचार करना चाहते हो तो उनको बार बार बताओ, लेकिन एक अच्छे मैनर में बताओ, ऐसा भी मत बताओ कि वो बार बार सुन के इरिटेट हो जाए, तो उनको बार बार इन्फॉर्म इन्फॉर्म करते रहना, है ना। फिर यहाँ पर नंबर नाइन्थ पे है कि do not be biased, like आपको एक तरफ की किसी की पक्षपात नहीं करना है कि मैं तो उसी की तरफ बोलूँगा, है ना। बायस्ड का मतलब होता है कि पक्षपात करना, है ना। तो आपको ए, दोनों जो भी इक्वल साइड को आपको इस तरीके से आपको अगर being an being a speaker आपको सारी चीज़ों को एकदम सिमिलर वे में लेकर के चलना होगा। यहाँ पर किसी भी आप एक पक्ष को नहीं सपोर्ट करोगे, ठीक है। उसके बाद नंबर टेंथ पे क्या है कि यूज़ ऑफ एनिकडोट्स, लाइक आप छोटी छोटी स्टोरीज को सुना सकते हो और ह्यूमर्स को क्रिएट कर सकते हो। लाइक आप बीच बीच में थोड़ा सा हंसी मजाक का माहौल क्रिएट कर लो, अपनी छोटी सी स्टोरी, एनिकडोट का मतलब होता है शॉर्ट स्टोरीज को सुना दो अपने जीवन से रिलेटेड, तो इससे क्या होगा, जो भी आपका ऑडियंस का जो भी इंटरेस्ट है वो मेंटेन रहेगा, ठीक है। तो दिस वॉज ऑल अबाउट कि किस तरीके से आप कुछ एक मैनर्स हैं जिससे आप अपनी communication को अच्छा और बेहतर बना सकते हो। I hope कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम लोग और बात करेंगे फेस टू फेस और ओरल communication की, इन ओरल communication के बारे में सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you and bye.